आज आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा ट्रिक जिससे आपके गेंदे के पौधे पर ही नहीं बल्कि और भी जितने Flowering plants होते हैं उन पर लगातार कंटिन्यूस फ्लावरिंग होती रहेगी लंबे समय तक। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मेरे गार्डन में ये गेंदा लगा हुआ है, बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग है इस पर और ये एक ही प्लांट है। ये इसकी स्टेम ऐसे नीचे गिर गई थी तो उसमें से भी जड़ें निकल आती हैं, नए प्लांट्स बन जाते हैं। गेंदे को आप कलम से भी लगा सकते हैं। जो टहनी टूट जाए तो उसको किसी भी गमले में मिट्टी में गाड़ दीजिए और आपको नए प्लांट्स मिल जाएंगे और उन पर भी खूब फ्लावरिंग होंगी और ज़्यादा फ्लावरिंग होगी और बड़े फ्लावर्स आएंगे। यहाँ पर एक प्लांट है, इस पर भी खूब फ्लावर आए हुए हैं, भर भर के फ्लावर आए हुए हैं। तो जब भी मैं अपने गार्डन में आती हूँ तो ये गेंदे को देखकर ही मन बहुत खुश हो जाता है। अब मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो टिप जिससे लगातार लंबे समय तक आपके गेंदे के प्लांट में फ्लावरिंग होती रहेगी। सबसे पहले तो ये कि जब ये पौधा बड़ा हो जाए, इस पर बड्स आना आपको दिखने लगे तो आप पानी डालना थोड़ा कम कर दीजिए। तो पानी अगर आप कम डालेंगे तो पौधे को लगेगा कि फेवरेबल कंडीशंस नहीं हैं और वो ज़्यादा से ज़्यादा फूल बनाने में, बड्स बनाने में लग जाएगा। पौधे को घना या बुशी बनाने के लिए जब पौधा बढ़ने लगता है, बड्स आने से पहले आप उसकी ऊपर की टिप काट दीजिए तो उससे साइड ब्रांचेस निकलेंगी ढेर सारी और आपको बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग मिलेगी। ये देखिए, ये कैसे गुलदस्ते जैसा ये पौधा लगा हुआ है और ये एक ही प्लांट है। देखिए, ये एक प्लांट है, नीचे की ब्रांचेस मैंने क्लियर कर दी थी और ये बिल्कुल साइड पे लगा हुआ है एक ग्रो बैग में और इसकी आप हाइट देखिए। अब बात करते हैं लगातार फ्लावरिंग पाने की। तो जब इस पर फ्लावर्स आएँ, फ्लावर्स खिलें, कुछ दिन तक ये खिले रहते हैं, ये एकदम से नहीं मुरझाते। लेकिन आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जो भी फ्लावर मैच्योर हो जाता है उसको आप पहचानिए, उसको आइडेंटिफाई करिए। जैसे ये सारे फ्लावर्स अभी नए खिले हैं, बिल्कुल फ्रेश हैं, लेकिन इस पौधे में अगर आप देखेंगे ये फ्लावर्स अभी ताज़े ताज़े खिले हैं, लेकिन इसमें आपको ये एक फ्लावर नज़र आ रहा होगा जिसकी पंखुड़ियाँ बिल्कुल मुरझा गई हैं, ये फूल मुरझाने लगा है। तो आप इन फ्लावर्स को तोड़ते रहिए, इसको Dead Heading कहते हैं। ये फ्लावर काफ़ी दिन हो गए, जो भी फ्लावर मैच्योर हो जाता है उसके बीच वाला पोर्शन थोड़ा सा मुरझाया सा लगने लगता है, तो ऐसे फ्लावर्स को भी आप हटाते जाइए।
यहाँ पर ये देखो एक फ्लावर लगा है, ये सभी फ्लावर्स हम इस तरह से हटा देंगे। इनको हटाने का फ़ायदा ये है कि और नए फ्लावर्स आएंगे। तो उसके पीछे भी एक रीज़न है, जब इस तरह से ये फ्लावर्स लगे रहते हैं तो इनमें बीज बनने लगते हैं और हर एक प्लांट का मोटिव होता है अपने जैसे और पौधे बनाना, अपनी नेक्स्ट जनरेशन को मेंटेन करना। तो जब पौधे को लगता है कि वो उसने काफ़ी बीज बना लिए हैं तो वो फ्लावर्स और प्रोड्यूस करना बंद कर देता है। तो आप अगर पहले से ही इस तरह से इन फ्लावर्स को तोड़ते रहेंगे तो पौधे को ये लगेगा कि अभी बीज नहीं बने हैं नेक्स्ट जनरेशन के लिए और वो और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर्स प्रोड्यूस करता रहेगा। तो आप भी ये ट्रिक आजमाइए अपने सभी Flowering plants पर और अपने गार्डन में लंबे समय तक फूलों की बहार देखिए, जैसे कि मेरे गार्डन में है। तो वीडियो आपको ये अच्छा लगा है, वीडियो को लाइक शेयर तो करिएगा ही, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो के एंड में ये देखिए क्राइसेंथेमम के फूल गुच्छों में खिले हुए हैं और अभी और भी बर्ड्स आ रही हैं और कितने सुंदर लग रहे हैं। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।